નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો. આજે આપણે ધોરણ પાંચ, વિષય હિન્દી, પાઠ પાંચ, ટેસ્ટ પેપર અને તેનું સોલ્યુશન જોઈશું. चलो विद्यार्थी मित्रों, शुरू करते हैं। चिड़ियाघर की सैर, इसका टेस्ट पेपर और सॉल्यूशन। प्रश्न एक, नीचे दिए गए प्रश्नों के जवाब में सही विकल्प चुनिए। नंबर एक, गीता किसके साथ चिड़ियाघर गई थी? तो उसका उत्तर आएगा दादाजी, ड आएगा उसका उत्तर। नंबर दो, काले मुंह वाला बंदर, तो काले मुंह वाला बंदर लंगूर, तो उसका जवाब आएगा अ, लंगूर। नंबर तीन, कछुए के ऊपर का सख्त भाग, तो उसको बोलते हैं खोल, तो उसका उत्तर आएगा क, खोल। नंबर चार, सबसे बड़ा पक्षी कौन सा है? तो सबसे बड़ा पक्षी शुतुरमुर्ग, क, इसका उत्तर आएगा क। चलो नंबर पाँच, किसके नाक पर सींग होते हैं? तो इसका उत्तर आएगा ब, गेंडा। चलो आगे नंबर छः, गीता ने किसको पत्थर बताया? तो गीता ने कछुए को पत्थर बताया, तो उसका उत्तर आएगा क, कछुआ। नंबर सात, मोर मोरनी, शेर शेरनी, गाय बैल, तो बंदर तो बंदरी, बराबर। अब आगे यहाँ बंदर तो बंदरिया लिखेंगे, अ आएगा। नंबर आठ, शब्दकोश में हिंदी वर्णमाला का पहला अक्षर खाली जगह है, तो इसका उत्तर आएगा क, अ है, पहला अक्षर अ है। चलो प्रश्न दो, नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। तो पहला प्रश्न है कि चिड़ियाघर में क्या लिखा है? तो चिड़ियाघर के चिड़ियाघर में लिखा है कि चिड़ियाघर के जानवरों को खाना देना मना है। प्रश्न दो है, बाड़े में कौन टहल रहा था? तो बाड़े में लंबी गर्दन वाला जिराफ टहल रहा था। नंबर तीन, लोग बंदर को क्या खिला रहे थे? तो लोग बंदर को मूंगफली और केला खिला रहे थे। चलो आगे प्रश्न चार, लोग पीछे क्यों हट गए? तो उत्तर लिखेंगे, शेर की गर्जना से लोग पीछे हट गए। नंबर पाँच, तालाब में क्या था? तो तालाब में मगर और मछली थी। नंबर छः, कछुआ का रक्षक कौन है?
तो खोल कछुआ का रक्षक होता है। प्रश्न सात, विदेशी पक्षी का नाम क्या है? तो लिखेंगे, विदेशी पक्षी का नाम कातुआ है। नंबर आठ, चिड़ियाघर में किसकी सवारी कर सकते हैं? तो लिखेंगे, चिड़ियाघर में हाथी और ऊँट की सवारी कर सकते हैं। चलो आगे, प्रश्न तीन है, निम्नलिखित प्रतिज्ञा पत्र को पढ़कर प्रश्नों के जवाब लिखिए। नंबर एक, हमारे देश का नाम क्या है? तो लिखेंगे, हमारे देश का नाम भारत है। नंबर दो, हमें देश की किस बात पर गर्व है? तो हमें देश की समृद्धि तथा बहुविध परंपरा पर गर्व है। तीसरा है, हमें किसकी इज्जत करनी चाहिए? तो हमें अपने माता पिता, अध्यापकों और सभी बड़ों की इज्जत करनी चाहिए। प्रश्न चार है, हमारा सुख किसमें है? तो हमारा सुख देश और देशवासियों की भलाई और समृद्धि में ही हमारा सुख है। चलो आगे प्रश्न चार, उदाहरण के अनुसार रेखांकित शब्द की जगह उचित शब्द लिखकर वाक्य बनाइए। तो यहाँ है यह लड़का है, तो यह लड़की है। तो नंबर एक, गाय घास खा रही है, तो लिखेंगे बैल घास खा रही, खा रहा है। नंबर दो, अध्यापक पढ़ा रहा है, तो लिखेंगे अध्यापिका पढ़ा रही है। तीसरा, लड़के खेल रहे हैं, तो लड़कियां खेल रही हैं। नंबर चार, राजा न्याय करता है, तो रानी न्याय करती है। नंबर पाँच, लेखिका किताब लिखती है, लिखेंगे लेखक किताब लिखता है। नंबर छः, विद्यार्थी पाठशाला जाता है, तो विद्यार्थिनी पाठशाला जाती है। चलो आगे प्रश्न पाँच, कंस में से शब्द चुनकर निम्नलिखित वाक्य में रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो पिंजरे में खाली जगह दहाड़ रहा है, तो शेर। खाली जगह मुंह काला होता है, तो लंगूर का मुंह काला होता है। तीसरा, खाली जगह अपनी गर्दन और हाथ पैर अपने खोल में छुपा लेता है, तो कछुआ आएगा, कछुआ अपनी गर्दन और हाथ पैर अपने खोल में छुपा लेता है। नंबर चार, सफ़ेद रंग के विदेशी पक्षी का नाम खाली जगह है, तो हम लिखेंगे कातुआ।
नंबर पाँच, तालाब में खाली जगह तैर रही थी। तो हम इसमें लिखेंगे मछलियाँ। नंबर छः, गीता और दादाजी खाली जगह गए थे। तो गीता और दादाजी चिड़ियाघर गए थे। तो विद्यार्थी मित्रों, यहाँ से हमारा यह टेस्ट पेपर समाप्त होता है। धन्यवाद।